आधार कार्ड के लिए पंजीकरण कैसे करें? How to enroll for Aadhaar card. प्रिय विद्यार्थियों, अब हम जानेंगे कि आधार कार्ड के लिए पंजीकरण कैसे करें। आधार प्राप्त करने के लिए या आधार के लिए आवेदन करने के लिए आपको अपनी पहचान और पते के प्रमाण के कुछ दस्तावेजों के साथ नजदीक के आधार नामांकन के लिए अधिकृत आधार एनरोलमेंट केंद्र या ई मित्र के पास जाने की आवश्यकता है। पूरी प्रक्रिया को इन स्टेप्स के द्वारा स्पष्ट किया गया है। अपने निवास और पहचान से संबंधित दस्तावेज, जो कि ओरिजिनल या सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी हो सकते हैं, को आधार नामांकन फॉर्म के साथ किसी भी नजदीकी अधिकृत आधार नामांकन केंद्र पर ले जाएं, या आप भारत में कहीं भी UIDAI द्वारा अधिकृत नामांकन शिविर में जा सकते हैं। नामांकन केंद्र पर अधिकारियों द्वारा दस्तावेज सत्यापित किए जाएंगे। नामांकनकर्ता या ऑपरेटर आपके डिटेल्स को एंटर करेगा और आपको डेटा जांचने के लिए कहेगा। फिर आपको फिंगरप्रिंट्स और IRIS यानी आइरिस स्कैनिंग की प्रक्रिया से गुजरना होगा। उसके बाद आपकी तस्वीर ली जाएगी। ऑपरेटर या नामांकनकर्ता स्वयं के फिंगरप्रिंट के साथ साइन ऑफ करेंगे। एनरोलमेंट संख्या और अन्य डिटेल्स के साथ आपको एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप का प्रिंट दिया जाएगा। यहाँ आपको आधार संख्या प्राप्त करने का कार्य पूर्ण होता है। इस तरह से हम आधार कार्ड के लिए पंजीकरण कर सकते हैं। आधार अपडेशन। बच्चों, एक बार आधार कार्ड का पंजीकरण एनरोल हो जाने के बाद अगर उस आधार कार्ड के विवरण में कुछ गलती हो जाए तो उसके लिए UIDAI portal users की सुविधा के लिए कई ऑनलाइन सेवाएं प्रदान करता है। इन सुविधाओं के जरिए आप अपना आधार कार्ड डिटेल्स निम्न दो विकल्प के माध्यम से संशोधित कर सकते हैं। ऑनलाइन विधि, ऑनलाइन मेथड। आप UIDAI के आधिकारिक ऑनलाइन पोर्टल uidai.gov.in पर अपने अकाउंट को कुछ सिंपल स्टेप्स का अनुसरण कर एक्सेस कर सकते हैं एवं अपने डिटेल्स अपडेट कर सकते हैं। ऑफलाइन विधि, ऑफलाइन मेथड। आप अपडेट किए गए विवरण को डाक सेवा का उपयोग कर UIDAI को भेज सकते हैं। ऑनलाइन विधि का उपयोग करके आधार विवरण अपडेट करें।
Updating Aadhaar details using online method. सबसे पहले हम ऑनलाइन विधि से कैसे आधार कार्ड के विवरण को अपडेट कर सकते हैं, इसके बारे में जानते हैं। UIDAI ने ऑनलाइन सेवा शुरू की है, जहां आप अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी समय अपनी डिटेल्स को आसानी से संशोधित कर सकते हैं। आप UIDAI portal पर जा सकते हैं और पंजीकृत मोबाइल नंबर, जो कि रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा, उसका उपयोग कर लॉगिन कर सकते हैं। आप अपने मोबाइल पर एक ओटीपी नंबर प्राप्त करेंगे, जो आपको लॉगिन करने में सहायता करेगा। इन चरणों का उपयोग करके आप ऑनलाइन विधि से अपना विवरण अपडेट कर सकते हैं। सबसे पहले आधिकारिक आधार कार्ड अपडेट पोर्टल यानी official Aadhaar card update portal पर जाएं। उसके उपरांत अपडेट आधार डेटा बटन पर क्लिक करें। ये आपको आधार सेल्फ सर्विस पोर्टल पर ले जाएगा। इस पोर्टल पर आपकी डिटेल्स को संशोधित करने की पूरी जानकारी और उसका प्रोसेस समझाया गया है। आप सही विकल्प का उपयोग और प्रोसेस का स्टेप बी स्टेप पालन कर अपने विवरण यानी name, gender, DOB, address, mobile और ईमेल को अपडेट कर सकते हैं। ऑनलाइन विवरण अपडेट करने के लिए आपको पोर्टल पर बताए अनुसार सपोर्टिंग दस्तावेजों यानी डॉक्यूमेंट्स को स्कैन और अपलोड करना होगा। अपलोड किए गए दस्तावेज सेल्फ साइंड या सेल्फ अटेस्ट होने चाहिए। दस्तावेज पीडीएफ, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या इमेज प्रारूप में हो सकते हैं। एक बार सबमिट होने पर आपको स्क्रीन पर एवं मोबाइल पर एक अपडेट अनुरोध संख्या यानी अपडेट रिक्वेस्ट नंबर, जिसको हम यूआरएन भी कहते हैं, के साथ एक कंफर्मेशन मैसेज मिलेगा। इस यूआरएन का इस्तेमाल कर आप बैंक खाते के साथ आधार कैसे लिंक करें? How to link Aadhaar with bank account. प्रिय बच्चों, जैसा कि आप सबको पता है कि आरबीआई ने आधार कार्ड को बैंक खाते से जोड़ना अनिवार्य कर दिया है। अतः निम्न दो तरीकों से आधार कार्ड को बैंकों से जोड़ा जा सकता है। नेट बैंकिंग का उपयोग करके ऑनलाइन आधार विवरण अपडेट करना, आवेदन पत्र भरना और स्वयं बैंक में जमा करना।